sharandata kahani। sharandata kahani जो अज्ञेय का एक मनोवैज्ञानिक कहानी है। इस कहानी में अज्ञेय ने हिंदू मुसलमान के दंगों के बीच फंसे एक हिंदू की चरित्र एवं उनकी घटनाओं पर आधारित इस कहानी में लिखा गया है। तो कहानी शुरू करते हैं। कहानी का मुख्य पात्र है दविंदर लाल, जो कि एक हिंदू पात्र है, जिसका एक मुसलमान दोस्ती है, जिसका नाम है रफू रफीकुद्दीन। रफीकुद्दीन, उसके बाद रफीकुद्दीन के सामने एक शेख उताउल्ला जबनिसियानी जैब दविंदर लाल हिंदू पात्र है। इसमें दूसरा पात्र है रफीकुद्दीन। उसके बाद उसका पड़ोसी है शेख उताउल्ला अतुल्ला और जबनिसियानी या शेख, उसकी बेटी है शेख अताउल्ला की, जिसमें उसका हिंदू मित्र फंस जाता है दविंदर लाल, और वह रफुद्दीन के घर में रहता है। घर के सामने एक गैरेज है, जिसका गैरेज का मालिक का नाम था शेख उताउल्ला का मोटर गैरेज में रफीदर लाल छिपाया जाता है, वहाँ छिप कर रहता है। यह रफुद्दीन के पड़ोसी है। रफुद्दीन के पड़ोसी थे शेख उताउल्ला, जो रविंदर लाल को की बोटी बोटी कटवा देना चाहते थे, लेकिन जब उनका बेटी सैफ, सैफ जिसके पिता का नाम था शेख उताउल्ला, उसकी बेटी का नाम जैफ था। जैफ या जबनिसिया दोनों है उसके नाम कहानी में। तो उसमें शेख उताउल्ला की पुत्री है जो रविंदर लाल को विषयुक्त रोटी खाने से रोकती है, बचाती है। वह विषयुक्त रोटी उसके मित्र रफीदु रफीकुद्दीन द्वारा भेजी जाती थी है और उसे वह रोकती है। तो इसमें रफीउद्दीन रफीकुद्दीन लाहौर का प्रतिष्ठित वकील है। प्रतिष्ठित मतलब एक जाने माने वकील है। तो इस कहानी में इस तरह से इनके बारे में कहा गया है, मतलब कि हम लोग कह सकते हैं कि इनके जीवनी किस तरह फंसने में किस तरह संकट होती है और अपने मित्र ही अपने को साथ नहीं देती है। तो इस कहानी में उस तरह अज्ञेय ने बताए हैं, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय। तो इस कहानी को शुरू करते हैं पूरे विस्तार से। इस कहानी में आज़ादी के बम देश में फैले हुए सांप्रदायिक दंगों से उत्पन्न हिंदू मुसलमान की एक दूसरे का घात पर मानसिकता के शत्रुता की भावनाओं का बड़ा ही यथार्थ मनोवैज्ञानिक चित्रण किया गया है। इस कहानी में हिंदू मुसलमान को जो अठारह में हुए विद्रोह में जो मुसलमान पाकिस्तान, हिंदू हिंदुस्तान, तो उस समय के दंगों का चित्रण किया गया है। कहानीकार यह प्रस्तुत करता है कि देश की आज़ादी के लिए हिंदू मुसलमान सम्मिलित होकर संघर्ष किया है। हिंदू और मुसलमान देश की आज़ादी के लिए दोनों ही संघर्ष करते हैं, दोनों ही अंग्रेज़ों के साथ लड़े हैं और आज़ाद के बाद एक दूसरे के प्रबल शत्रु बन गए हैं और आज़ाद होने के बाद अपने आप में लड़ रहे हैं, एक दूसरे के प्रबल मतलब शक्तिशाली शत्रु बन गए हैं। इसके परिवर्तनकारी दृश्य को लेकर लेखक ने यह कहानी प्रस्तुत की है और कहानी का नाम ही शरणदाता, शरण देने वाला, अर्थात वो सोचने में विवश कर रहे हैं कि कैसे पूर्व की हिंदू मुसलमान मित्रता आज़ादी के बाद शत्रु हो गए। जैसे कि इसमें कहानी में जो कि दोनों मुख्य पात्र हैं, रफूद्दीन और दविंदर, दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं आज़ादी के बाद। इस कहानी में इसकी समीक्षा होगी। तो समीक्षा के लिए हम लोग इसको निम्नलिखित बातों में बांटते हैं। पहला भाग है कथा वस्तु। इसमें क्या कथा वस्तु कहा गया है? तो कथा वस्तु कहानी में कथा में रफ़ी कुद्दीन साहब, देविंदर लाल, शेख अताउल्लाह और जय प्रमुख पात्र है। कथाकार ने आज़ादी के बाद भारत में हिंदू मुसलमान के सांप्रदायिक दंगों में किस प्रकार के लोगों के हाथ पर इस की पहचान किया है। कहानी में रफुद्दीन साहब नामी की मौत वकील है, एक नामी वकील है रफुद्दीन साहब। वही देवेंद्र हिंदू है जो कि सरल स्वभाव का है। इसके घर मुसलमान के मोहल्ले में है। देवेंद्र का घर मुसलमान के मोहल्ले में है, जो कि वह दंगे में भाग ना सका, जिसके कारण उसके दोस्त के घर में शरण लेता है और उसके दोस्त उसको एक शेख अताउल्लाह के गैरेज में शरण देता है। हिंदू मुसलमान दंगे से देवेंद्र लाल को अपनी जान का खतरा हो, होता है। वह परम मित्र रफुद्दीन उन्हें रक्षा की जिम्मेदारी लेते हैं। जब रक्षा में असमर्थता होती है तो पड़ोस की एक शेख उताउल्लाह के यहाँ उन्हें एक गैरेज में रखते हैं, जो उनके बगल के कमरे में ही होती है। पर उताउल्ला रोटी में विष देकर मारने की कोशिश करते हैं। उताउल्ला उसे रोटी में विष देकर मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसकी पुत्री जैब रोटी न खाने के पुर्जे देकर रविंद्रनाथ, रविंदर लाल की रक्षा करती है और दविंदर लाल रात को समय चार दीवारी फांद कर भाग जाते हैं। यहाँ इस दंगे के पीछे लेखक का कहना है कि गुंडे प्रवृत्ति की बुद्धि जीवी और सज्जन व्यक्ति कठोरता के व्यवहार करते नहीं, जिसमें गुंडों के बुरे लोग आतंक फैलाने में सफल होते हैं। जब देवेंद्र की रक्षा के प्रति नेक आदमी रफुद्दीन साहब गुंडों से झुक जाते हैं। इसमें और एक घटना होती है। एक मुसलमान पात्र अपनी बीमारी का बहाना करके एक हिंदू डॉक्टर को अपने मोहल्ले में ले जाते हैं और उसे भी वहाँ उन्हें मार देते हैं, जिससे दंगा और बढ़ जाती है। अब पात्र का चरित्र चित्रण। कहानी में हिंदू मुसलमान एकता नो भाईचारा दिखाया गया है, पर गुंडों के आगे सर्जन व्यक्ति परास्त हो जाते हैं, हार जाते हैं। जिस आज़ादी के बाद देश में हिंदू मुसलमान की एकता भंग हो जाती है, जैसे कहानी में देवेंद्र लाल का चरित्र चित्रण दिखाया गया है। शुभ तो चले गए आपस, मुझे कोई डर नहीं, बल्कि आपका तो सहारा है। लेकिन आप जानते हैं, जब एक बार लोगों का डर जकड़ लेता है तो भागदौड़ पड़ जाती है। जब फिजा ही कुछ और हो जाती है तो शरीर मन अपने आप डरने लगता है। इस प्रकार देविंदर लाल यहाँ अल्पसंख्यक और डरपोक तथा सहमे हुए लगते हैं। वो अपने दोस्त को शरण लेते हैं, पर दोस्त भी उसे बचा नहीं सकता है ले और वह आखिरकार चार दीवारी फांद भाग जाते हैं। आप इसमें संवाद की बात करेंगे। कहानी में संवाद पात्र अनुकूल है, जो हिंदू मुसलमान था, अल्पसंख्यक बहुसंख्यक को प्रकट कर देती है। हिंदू पक्ष में देवेंद्र लाल सहमे हैं, क्योंकि वे अकेले मुसलमान के साथ उनके मोहल्ले में फंसे हुए हैं। उनको संवाद बता देती है कि उन्हें जान का खतरा है। जैसे देवेंद्र लाल का संवाद देखिए, यह है आज़ादी। वह कहते हैं, पहले भी विदेशी सरकार लोग को कैद करते थे कि वे आज़ाद के लिए लड़ना चाहते थे। आप अपने भाई अपनों को तन्हा कैद कर रहे हैं क्योंकि वे आज़ादी के लिए ही लड़ाई रोकना चाहते हैं। इस प्रकार कहानी में संवाद को साफ जाहिर है कि हिंदू मुसलमान दंगों में अल्पसंख्यक का जीवन में खतरा पैदा कर देती है। देश काल और वातावरण, इसमें किस देश काल था और किसा वातावरण था। लेखक कहानी में आज़ादी से पूर्व हिंदू मुसलमान एकता और आज़ादी के पश्चात हिंदू मुसलमान की विभिन्नता, लड़ाई झगड़ों, शत्रुता भावनाओं का चित्रण किया है। जिस संप्रदाय दंगों के पीछे के कारण को रफुद्दीन ने घर गुंडों द्वारा देवेंद्र लाल के खतरे बढ़ाते हुए घेरने की दृश्य दिखाया है। साथ ही उताउल्ला द्वारा विषयुक्त रोटी देकर हिंदू मुसलमान के दंगों का संकलनता प्रदान की है। फिर अच्छी बेटी जब लोरा पुर्जे लेकर देवेंद्र लाल की जान बचा देती है। वह बेटी शेख उताउल्ला का बेटी थी जो कि उन्हें रोटी नहीं खाने को कहती है। यह लेखक सर्जन व्यक्ति दरबारों गुंडों के प्रति मौन धारण करने का स्वभाव को दर्शाया है। अब बात करते हैं भाषा के बारे में। इसमें किस तरह की भाषा है? कहानी की में भाषा सरल और कथा में विषय का बोधगम्य है, सबसे बना है। जैसे बुद्धिजीवी सर्जन व्यक्ति गुंडों या बुरे स्वभाव वाले के बीच झुककर ही रहते हैं। इस वाक्य में देखिए, आखिर तोते लाचार होते हैं, अकेले इंसान को झुकना ही पड़ता है। ये देवेंद्र दरलाल कहते हैं, अकेले इंसान को झुकना ही पड़ता है। यहाँ तो पूरे गांव था, फिर भी उन्हें हारना पड़ा है। यह वाक्य रफुद्दीन के लाचारी पन को स्पष्ट करने में सफल है। इस कहानी का उद्देश्य क्या है? इस कहानी के उद्देश्य, sharandata kahani का मुख्य उद्देश्य किसी गुंडे या बुरे लोगों की करतूते का विवाद विराट रूप सर्जन यानी अच्छे अच्छे व्यक्ति द्वारा बुरे के प्रति मौन धारण करना है। तभी तो आज़ादी के पूर्वकालीन हिंदू मुसलमान एकता आज़ाद के पश्चात सांप्रदायिक दंगों के रूप में फैले हैं और हिंदू मुसलमान शत्रु बन गए हैं। इस प्रकार sharandata kahani का लेखक अपने कहानी के विषय में कला कथा विषय कथा विषय अनुरूप उपस्थित करने में सफल होती है। इस कहानी में शॉर्ट है कि वो अपने घर में जाते हैं, उनके दोस्त घर में जो कि मुसलमान हैं पर रहते हैं, लेकिन उसके दोस्त जिस गैरेज में रखता है उस गैरेज का मालिक ही उसे माराना चाहता है, लेकिन उसकी बेटी उसे एक खत लिखकर उस रोटी को खाने से इनकार करती है, जिसकी रविंद्रनाथ की जान बच जाती है। और उस घटना में और एक घटना होता है, एक मुसलमान पात्र जो कि बीमार का नाम लेकर एक हिंदू डॉक्टर को बुलाता है और उसे भी अपने को मार देता है और एक दंगा और बढ़ जाता है। तो इस कहानी को किससा लगा sharandata kahani, जिसके लेखक है सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय।